Hello guys, आप सबका स्वागत है Nisha Kaushik Recipes में। आज एक हम हेल्दी और टेस्टी डिश बनाने वाले हैं। इसे आप व्रत में भी खा सकते हैं और बिना व्रत के भी खा सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर हम लेंगे आधा चम्मच घी और अब इसमें डालेंगे हम मूंगफली। मूंगफली जो होता है इसमें दूध और अंडे से भी ज़्यादा प्रोटीन होता है, इसीलिए इसे कच्चा बादाम भी कहते हैं। तो यहाँ पर हमने मूंगफली को अच्छे से रोस्ट कर लिया है। अब हम इन्हें निकाल लेते हैं। अब इसी में हम डालेंगे मखाने। तो ये मखाने हैं, ये भी बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होते हैं। इससे जोड़ों का दर्द दूर होता है, किडनी को मजबूत बनाते हैं, इनमें भी प्रोटीन होता है। तो ये भी हमने अच्छे से रोस्ट कर लिए हैं। उसके बाद हम कढ़ाई में फिर से डालेंगे आधा चम्मच घी। घी ज़्यादा यूज़ नहीं करना है। तो यहाँ पर हमने घी डाला है। अब घी गर्म हो चुका है तो इसमें डालेंगे जीरा और साथ में ये आलू, एक आलू को बारीक बारीक काट लिया है। इसे हम ब्राउन होने तक अच्छे से भून लेंगे। और अब हमारे आलू है जो अच्छे से भुन चुके हैं। अब इसमें डालेंगे 4-5 करी पत्ते और इनको भी थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। उसके बाद हम यहाँ पर 2 हरी मिर्च डाल देते हैं और एक टमाटर डाल देंगे बारीक काट कर। तो ये टमाटर भी डाल दिया है। अब हम यहाँ पर डालेंगे सेंधा नमक स्वाद के अनुसार। ये हम व्रत के लिए बना रहे हैं इसलिए हम सेंधा नमक और काली मिर्च डाल रहे हैं, वरना आप नॉर्मल नमक और मिर्च डाल सकते हैं। और उसके बाद जीरा पाउडर डालेंगे आधा चम्मच और इसे अब अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। उसके बाद हम यहाँ पर लेंगे sabudana. तो ये sabudana मैंने आधे घंटे तक भिगो दिया था। आधा कटोरी यहाँ पर sabudana लिया है और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर हम अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि जो घी की कोटिंग है वो अच्छे से साबूदाने के ऊपर हो जाए, फिर ये चिपकेगा नहीं। अब जो हमने मूंगफलियाँ रोस्ट की थी वो मखाने वो डाल देंगे और इन्हें भी एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पर हम डालेंगे पानी। तो पानी हम यहाँ पर अगर हमें ज़्यादा सूपी बनाना है तो हम इसमें पानी ज़्यादा डालेंगे और अगर खिचड़ी बनानी है तो कम पानी डालेंगे। मैं यहाँ पर इसे सूपी बना रही हूँ तो इसलिए ज़्यादा पानी डाल रही हूँ। अब इसे डालकर हम 10 मिनट के लिए ढककर पकाएंगे मीडियम फ्लेम पर। तो 10 मिनट के बाद जब हम चेक करेंगे तो ये देखिए हमारी जो खिचड़ी है बिल्कुल, हमारा खिचड़ी सूप जो भी आप बोल सकते हैं वो बिल्कुल रेडी है। तो यहाँ पर देखिए आलू चेक करते हैं, आलू बिल्कुल गल चुका है। और अब हम यहाँ पर sabudana चेक करेंगे तो ये देखिए sabudana बिल्कुल मोती की तरह चमक रहा है। इसके गलने की यही पहचान होती है कि ये मोती की तरह चमकने लगता है जब ये पूरा पक जाता है। तो यहाँ पर हमारा सूप बिल्कुल रेडी है। अब इसे हम गर्मा गर्म सर्व करेंगे और अब एक हेल्दी डिश रेडी हो जाएगी जो आपके जोड़ों के दर्द को दूर रखेगी, आपकी किडनी को मजबूत रखेगी। तो आप एक कटोरी खा सकते हैं। और अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।